Hello students, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने और हमारे चैनल brown study में। आज मैं आपके लिए एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर के आया हूं जो कि आपका होने वाला है 1857 की क्रांति के ऊपर। आपको मैं आज टॉप 20 क्वेश्चन कराने वाला हूं, साथ में आपको बोनस क्वेश्चन भी देने वाला हूं। तो इस वीडियो कंप्लीटली पूरा वॉच करिएगा, तभी आपको पूरा नॉलेज हो पाएगा। चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए आज का वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दिया गया है। यहाँ बोला गया आपसे 1857 का विद्रोह भारत में कहाँ से प्रारंभ हुआ था। आपको यहाँ पर बताना है कि 1857 का जो विद्रोह था वो भारत में कहाँ से प्रारंभ हुआ था। चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर दिए गए हैं। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाना है मेरठ। क्या हो जाएगा? मेरठ आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया गया है सेकंड नंबर, बोला गया है यहाँ पर 1857 के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था। यहाँ पर आपको बताना है कि 1857 के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था। चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर दिए गए हैं। यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा लॉर्ड कैनिंग। क्या हो जाएगा? Lord Canning right answer. चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया गया है थर्ड नंबर, बोला गया है यहाँ पर बिहार में 1857 के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था। आपको यहाँ पर बताना कि बिहार में 1857 के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था। चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर दिख रहे होंगे। यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा कुंवर सिंह। क्या हो जाएगा? Kunwar Singh right answer. चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया गया फोर्थ नंबर, बोला गया यहाँ पर 1857 विद्रोह के समय किसने इलाहाबाद को आपातकालीन मुख्यालय बनाया था। यहाँ पर आपको बताना है कि 1857 विद्रोह के समय किसने इलाहाबाद को आपातकालीन मुख्यालय बना दिया था। चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर दिख रहे होंगे। यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा लॉर्ड कैनिंग। क्या हो जाएगा? लॉर्ड कैनिंग आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया गया है फिफ्थ नंबर, बोला गया है यहाँ पर 1857 की क्रांति का संपूर्ण नेतृत्व किसने किया था। आपको यहाँ पर बताना है कि 1857 की क्रांति का संपूर्ण नेतृत्व किसने किया था। चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर दिख रहे होंगे। यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाना है बहादुर शाह जफर। क्या हो जाएगा? बहादुर शाह जफर राइट आंसर। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया गया है सिक्स नंबर, बोला गया है यहाँ पर 1857 के विद्रोह को किसके द्वारा शुरू किया गया था। आपको यहाँ बताना है कि 1857 का जो विद्रोह था उसको किसके द्वारा शुरू किया गया था। चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर दिख रहे होंगे। यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा सिपाहियों के द्वारा। क्या हो जाएगा? सिपाहियां आपका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि आपको पता होगा कि सिपाहियों के द्वारा ही जो 1857 का विद्रोह था वो प्रारंभ हुआ था। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया गया है सेवेंथ नंबर, बोला गया है यहाँ पर मंगल पांडे को फांसी कब दी गई थी। आपको यहाँ पर बताना है कि मंगल पांडे जो थे उन्हें फांसी कब दी गई थी। चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर दिए गए हैं। यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाना है 8 अप्रैल अठारह क्या हो जाएगा? 8 अप्रैल 1857 राइट आंसर। नेक्स्ट हम बढ़ते हैं। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया गया है 8 नंबर। बोला गया है यहाँ पर 1857 के विद्रोह में किसने अपना बलिदान सबसे पहले दिया था? आपको यहाँ पर बताना है कि 1857 के विद्रोह में सबसे पहले किसने अपना बलिदान दिया था। चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर दिख रहे होंगे। यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा मंगल पांडे। क्या हो जाएगा? मंगल पांडे राइट आंसर। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर है नाइन्थ नंबर। बोला गया यहाँ पर 1857 के विद्रोह में तात्या टोपे ने किस शहर से सैनिकों का नेतृत्व किया था? यहाँ पर आपको बताना है कि 1857 के विद्रोह में तात्या टोपे जो थे उन्होंने किस शहर से सैनिकों का नेतृत्व किया था। चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर दिख रहे होंगे। यहाँ पर आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाना है कानपुर। क्या हो जाएगा? कानपुर आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया गया है टेंथ नंबर। बोला गया है यहाँ पर 1857 के विद्रोह में अंग्रेजों का सबसे कट्टर दुश्मन कौन था? यहाँ पर आपको बताना है कि 1857 के विद्रोह में अंग्रेजों का सबसे जो कट्टर दुश्मन था वो कौन था? चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर दिए गए हैं। यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा मौलवी अहमदुल्ला शाह। क्या हो जाएगा? मौलवी अहमदुल्ला शाह आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ने से पहले जिन भी स्टूडेंट्स ने इसके पहले वाला वीडियो नहीं देखा है उसको जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि उसमें मैंने आपको टॉपिक वाइज इस सेशन के बारे में पूरी जानकारी दी थी कि 1857 की क्रांति जो थी कब हुई थी, कैसे हुई थी, क्या थी पूरी स्टोरी उसके पीछे की, वो पूरा मैंने डिटेल वीडियो एक बना रखा है। ऊपर आई बटन में आपको वो उसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाकर के आप देख सकते हैं या फिर आप उसे हमारी प्लेलिस्ट के द्वारा भी देख सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर यहाँ पर दिया गया है इलेवेंथ नंबर। बोला गया है यहाँ पर 1857 के बरेली विद्रोह के नेता कौन थे? आपको यहाँ पर बताना है कि 1857 में जो बरेली विद्रोह में हुआ था तो वहाँ पर मेन नेता के रूप में कौन उभरे थे। चार ऑप्शन यहाँ पर आपको दिख रहे होंगे। यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा खान बहादुर। क्या हो जाएगा? खान बहादुर राइट आंसर। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर है 12 नंबर। बोला गया यहाँ पर किस आधुनिक इतिहासकार ने 1857 के विद्रोह को स्वतंत्रता की पहली लड़ाई कहा था? अब यहाँ पर आपको बताना है कि कौन से ऐसे आधुनिक इतिहासकार थे जिन्होंने 1857 के विद्रोह को स्वतंत्रता की पहली लड़ाई कहा था। चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर दिख रहे होंगे। यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा एस एन सेन। क्या हो जाएगा? एस एन सेन आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया गया है 13 नंबर। बोला गया है यहाँ पर रानी लक्ष्मीबाई की समाधि स्थल कहाँ है? आपको यहाँ पर बताना है कि रानी लक्ष्मीबाई की समाधि स्थल कहाँ है। समाधि स्थल के ऊपर मैंने एक सेपरेट वीडियो बना रखी है, जिन भी स्टूडेंट्स ने नहीं देखी है तो ऊपर आई बटन में आपको मिल जाएगी या फिर आप उसे हमारी प्लेलिस्ट के द्वारा या वीडियो सेक्शन के द्वारा देख सकते हैं। यहाँ पर आपको बताना है कि रानी लक्ष्मीबाई की समाधि स्थल कहाँ है, तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ग्वालियर। क्या हो जाएगा? ग्वालियर राइट आंसर। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया गया है 14 नंबर। बोला गया है यहाँ पर 1857 की क्रांति में सर्वप्रथम फांसी किसे दी गई थी? आपको यहाँ पर बताना है कि अठारह सत्तावन ईस्वी की जो क्रांति हुई थी उसमें सर्वप्रथम फांसी किसे दी गई थी। चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर दिए गए हैं। यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा मंगल पांडे। क्या हो जाएगा? मंगल पांडे आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिए गए फिफ्टीन नंबर, बोला गया है यहाँ पर कानपुर विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम पर्पज से। यहाँ पर आपको बताना है कि कानपुर विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था। चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर दिख रहे होंगे। यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा नाना साहेब। क्या हो जाएगा? नाना साहेब आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिए गए सिक्सटीन नंबर, बोला गया है यहाँ पर बहादुर शाह जफर कौन थे? यहाँ पर आपको बताना है कि बहादुर शाह जफर कौन थे। चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर दिख रहे होंगे। यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा अंतिम मुगल शासक। क्या हो जाएगा? अंतिम मुगल शासक आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिए गए सेवनटीन नंबर, बोला गया है यहाँ पर मंगल पांडे ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की पहली गोली कहाँ चलाई थी? मोस्ट important question है एग्जाम पर्पज से। यहाँ पर आपको बताना है कि मंगल पांडे जो थे उन्होंने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की जो पहली गोली थी वो कहाँ पर चलाई थी। चार ऑप्शन आपको यहाँ पर दिख रहे होंगे। यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा बैरकपुर। क्या हो जाएगा? बैरकपुर आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर है एटीन नंबर, बोला गया है यहाँ पर लखनऊ विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? यहाँ पर आपको बताना है कि अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में जब लखनऊ में भी विद्रोह हुआ तब उस समय लखनऊ विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था। चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर दिख रहे होंगे। यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाना है बेगम हजरत महल। क्या हो जाएगा? बेगम हजरत महल आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया गया है नाइनटीन नंबर, बोला गया है यहाँ पर अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम का प्रतीक क्या था। यहाँ पर आपको बताना है कि अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम का प्रतीक क्या था। चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर दिख रहे होंगे। यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा कमल और रोटी। क्या हो जाएगा? कमल और रोटी आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट में। नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर दिया गया है ट्वेंटी नंबर, बोला गया है यहाँ पर रानी लक्ष्मीबाई का मूल नाम क्या था। मोस्ट important question है एग्जाम पर्पज से। यहाँ पर आपको बताना है कि रानी लक्ष्मीबाई का जो मूल नाम था वो क्या था। चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर दिख रहे होंगे। यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाना है मणिकर्णिका। क्या हो जाएगा? मणिकर्णिका आपका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ से आपके सभी सभी इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट जो भी टॉपिक्स थे वो आपके सारे कवर हो चुके हैं। यहाँ से आपके इतने ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बन सकते हैं। साथ में आप अगर वो वाला वीडियो देख लेंगे पूरा 1857 की क्रांति के ऊपर जो मैंने डिटेल वीडियो बनाई थी, तो आपका इस टॉपिक से एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जा पाएगा। तो यहाँ पर बात कर लेते हैं बोनस क्वेश्चन की। तो यहाँ पर आपके लिए एक बोनस क्वेश्चन है जो कि आपके सामने दिख रहा होगा। क्वेश्चन है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे। आपको यहाँ पर बताना है कि अठारह की जो क्रांति हुई थी उसके समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा लॉर्ड पामसर्टन। क्या हो जाएगा? लॉर्ड पामसर्टन आपका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ से आपके सभी सभी क्वेश्चन समाप्त हुए। बोनस क्वेश्चन भी मैंने आपको करा दिया है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यहाँ पर जितने भी मैंने क्वेश्चन बनाए इनके अच्छे से आप नोट्स बना लीजिएगा और उसको लगातार आप रिवीजन करते रहिएगा, जिससे कि आपको इस टॉपिक से कोई भी क्वेश्चन बाहर से नहीं फंस पाएगा। उम्मीद करता हूँ ये आपको वीडियो सेशन बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कर दीजिए, साथ में दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा और लाइक कर दिया करिए, जिससे मुझे मोटिवेशन मिलती है आपको ऐसे ही और अमेजिंग वीडियोस बनाने के लिए। तो कल मिलता हूँ आपसे एक और नई वीडियो के साथ। साथ में जिन भी स्टूडेंट्स को इसका pdf चाहिए हो वो telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, क्योंकि वहाँ पर आपको डेली डेली pdf और साथ में स्टडी मटेरियल भी आपको वहाँ पर प्रोवाइड करा दिया जाता है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो अच्छी लगी होगी। चलिए कल मिलता हूँ एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।